नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नई Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे वीकली चार्ट को, वीकली एनालिसिस करेंगे और फिर बात करेंगे कि डेली चार्ट पर मार्केट कैसा दिखाई दे रहा है, इस वीक में मार्केट में आपको कैसा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ठीक है, <clears throat> तो चलिए अभी Nifty के चार्ट की हम सबसे पहले वीकली चार्ट की बात करते हैं। तो अगर मैं अभी Nifty के चार्ट को देखता हूं इस स्थिति में, जिस स्थिति में अभी Nifty का चार्ट मुझे दिखाई दे रहा है, यहाँ पर I don't think कि कोई बड़ी प्रॉब्लम है। ठीक है, अब आपको रीज़न बताता हूँ वो क्यों। देखिए, यहाँ से मार्केट अपसाइड पर गया, नीचे आया, फिर अपसाइड पर ट्रेड कर रहा था, यहाँ से एक रिजेक्शन हमें देखने को मिला था। ठीक है, लेकिन मार्केट ने इस रिजेक्शन, अगर मान लीजिए कि ऐसा कुछ है कि भाई मार्केट में यहाँ पर सेलिंग आई है, ठीक है, जस्ट एक थ्योरी बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर एक मार्केट में सेलिंग आई, फिर मार्केट में एक मार्केट ने पुल अप दिया आपको, ठीक है, पुल बैक दिया, और उसके बाद अगर मार्केट में सेलिंग कंटिन्यू होनी थी तो मार्केट में एक आपको ये नेगेटिव कैंडल कुछ इस तरीके का, यहाँ तक का एक नेगेटिव कैंडल देखने को मिलना चाहिए था। ठीक है, क्योंकि देखिए हमारे लिए सबसे ज़्यादा आसानी क्या होगी, मतलब सेलर्स के लिए सबसे ज़्यादा आसानी क्या होगी कि बस, मतलब इसका मतलब ये नहीं कि हम सेलर्स हैं, मैं मुझसे निकल गया, कि बस अगर आप भी अगर मान लीजिए अगर कोई भी सेलर है तो उसके लिए सबसे बड़ी आसानी चीज़ क्या है कि यार अगर मुझे मार्केट को नीचे लेके जाना तो एक नेगेटिव क्लोज कराना पड़ेगा, जो ये ग्रीन कैंडल मार्केट ने बनाई है। ठीक है, हालांकि अपसाइड पर सेलिंग है, लेकिन मुझे यहाँ पर एक सिग्निफिकेंट लेवल तक मार्केट को क्लोज कराना पड़ेगा। फिफ्टी परसेंट के आसपास तक मार्केट आया था, लेकिन फिर उसके बाद वापस मार्केट अपसाइड पर क्लोज किया है। ये तो बात हुई वीकली चार्ट की। ठीक है, वीकली चार्ट पर हमें कुछ भी नेगेटिव एज सच नहीं दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब बढ़ते हैं डेली चार्ट पर। डेली चार्ट पर मार्केट में अगर आप देखोगे तो मार्केट एक ऐसी जगह पे खड़ा हुआ है जहां पर मार्केट ने एक सेलिंग कैंडल बनाया है और उसके अगले दिन मार्केट ने एक थोड़ा पुल बैक यहां पर देने की कोशिश करी है। ठीक है, तो अब हमें ये समझ में आ रहा है कि यहां से अगर मार्केट नीचे ड्रॉप होता है, ठीक है, अब अगर आप इसे फिफ्टीन मिनट्स या थर्टी मिनट चार्ट पर देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा ये कौन सा लेवल है। ये ऑलमोस्ट इस जोन का लेवल है, यहाँ ये वाला जोन है। ठीक है, ये एक जोन है मार्केट में जिसको अगर मैं मार्क करना चाहूँ बड़े तौर पर तो कुछ यहाँ पर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन इस तरह की बना देता हूँ। तो ऑलमोस्ट ये ठीक ठीक सिग्निफिकेंट जोन है कि मार्केट ने बार बार यहाँ से रेजिस्टेंस भी लिए हैं। ठीक है, यहाँ से रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लिया था, अपसाइड पर ब्रेकआउट दिया था, एक ठीक सा लेवल ये दिखाई दे रहा है कि हाँ चलो ठीक है, एक मतलब ठीक ठीक से लेवल पे मार्केट सपोर्ट लेने की कोशिश ले कोशिश कर रहा है। ठीक है, हम अभी ये मानते हैं कि हाँ यहाँ पर ये मार्केट सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। अब फिर मार्केट अगर ऐसा है तो मार्केट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाना चाहिए, क्योंकि देखिए ये विक्स देख रहे हैं आप जो नीचे मार्केट में ये निचले स्तर पर नीचे के लेवल्स पर आपको विक्स दिखाई दे रही है। ठीक है, ये लाइंस दिखाई दे रही है, ये मार्केट में सेलिंग प्रेशर आया है और उसके बाद मार्केट ने अपसाइड पर मूव किया है, रिकवर किया है अपने आप को। ठीक है, तो ये एक अच्छा दिखाई दे रही है कि यहाँ से कि यहाँ पर मे बी मार्केट में एक सपोर्ट होना चाहिए, सपोर्ट जोन ये होना चाहिए। तो अब मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि मार्केट ये 650 वाले जोन को 21,650 वाले जोन को जोन में वापस ना आए अभी, ठीक है, अगर मार्केट को अपसाइड पर मूव करना है, ठीक है। तो यहां से हमारे पास एक क्या थ्योरी निकली कि बॉस अगर मार्केट वापस से 21,650 के आसपास आता है तो यहां पर मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर फिर से आपको देखने को मिल सकता है डाउन साइड पर, जो मार्केट को लेके जा सकता है, ठीक है। क्योंकि फिर क्या बात हो जाएगी कि यहां से मार्केट एक सेलिंग प्रेशर आया, मार्केट ने थोड़ा बहुत कंसोलिडेट किया और फिर मार्केट वापस डाउन साइड पर मूव कर रहा है, ठीक है। अब बात आती है कि अपसाइड पर मार्केट में हमें कब बाय करना चाहिए, या मैं कहूँ कि बाइंग मोमेंटम आपको कब दिखाई देगा, ठीक है। बाइंग मोमेंटम अब आपको धीरे धीरे मार्केट में आता हुआ दिखाई दे सकता है। अभी अगर आप Nifty देखेंगे तो Nifty में लोगों के ये जो शॉर्ट्स मार्केट में मान लीजिए जिन्होंने शॉर्ट किए होंगे, अगर वो बने हुए हैं, जब तक ये लोग मार्केट से एग्जिट नहीं करेंगे तब तक मार्केट में आपको एक अच्छा मूव नहीं दिखाई देगा। अब हमें देखना है कि चलो ये तो हमारे चार्ट्स के रिस्पेक्ट की या कैंडल्स के रिस्पेक्ट की बात हो गई, क्या मार्केट में हमें कोई ऐसा लेवल दिखाई दे रहा है जो साइकोलॉजिकल नंबर टाइप हो, तो मोस्टली 21,900, 21,800, Nifty में 100 के मल्टीपल्स पर आपको ये मिल जाएंगे नंबर्स, ठीक है। तो मार्केट अपने आप कोशिश क्या करेगा कि सबसे पहले जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था, ये प्रीवियस रेजिस्टेंस था which is near about 21,800, ठीक है, इसके ऊपर पहले तो ट्रेड करे, इसके ऊपर मार्केट ट्रेड करने की कोशिश करे, तब जाके मार्केट सबसे पहले कोशिश करेगा कि यार इस जोन के आसपास आने की जहां से मार्केट में पहले सेलिंग आई है। तो ये कोशिश करेगा यहाँ के आसपास यानी 22,000 के आसपास आने की सबसे पहली इसकी कोशिश रहेगी कि वहां पे उसकी जोन तक पहुंचूं, एग्जैक्टली 20,000 नहीं, यहाँ पर ट्वेंटी टू थाउजेंड के इस जोन में उसके थोड़ा सा नीचे मार्केट यहाँ पर पहुंचने की कोशिश करेगा और फिर यहाँ पर कोशिश करेगा। यहाँ सिंपल सा फंडा है, हमेशा मार्केट क्या करता है, जब भी मार्केट रेजिस्टेंस के आसपास पहुंचता है बार बार या तो हिट करेगा या वहां पर टाइम स्पेंड करेगा, ठीक है। <clears throat> जैसे ये एक अच्छा केस था कि यहाँ से मार्केट में मान लीजिए एक सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिला, मार्केट अपसाइड मूव कर रहा था, एक सेलिंग प्रेशर आया, मार्केट अपसाइड मूव किया, फिर एक सेलिंग प्रेशर आया और फिर मार्केट ने यहाँ पर इस सेलिंग प्रेशर के आसपास एक क्लोज दिया, तो फिर मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग हुआ, ठीक है। तो यही पैटर्न आप हर जगह महसूस करोगे, हर जगह हर जगह आपको दिखाई देंगे। तो मार्केट यहाँ पर पहुंचने की कोशिश करेगा, उसके बाद यहाँ पर सस्टेन करता है, फिर अपसाइड ब्रेकआउट देगा, फिर एक अच्छा मोमेंटम हमें अपसाइड पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कुल मिला के हमें ये समझ में आ गया कि बाइंग के लिए Nifty में भी थोड़ा हमें वेट करना पड़ेगा कि बस थोड़ा मार्केट अपसाइड पर या थोड़ा एक ब्रेकआउट स्थिति में आ जाए, एक अच्छी स्थिति में अपने आप को स्टेबल कर ले, उसके बाद हम मार्केट में प्लान करेंगे। या फिर मार्केट में मान लीजिए जो सेलर्स हैं इनके 50% के ऊपर यानी 21,900 के ऊपर अगर मार्केट ट्रेड करने लगता है तो ये भी एक मार्केट के लिए अच्छा साइन होगा, ठीक है।
ये बात तो रही Nifty की। तो Nifty कुल मिला के दिखाई दे रहा है कि ऐसी <clears throat> Nifty भी ऐसे जोन में है जहां पर मार्केट में आ, मार्केट दोनों साइड मूव करने की कोशिश कर सकता है और ये बायर सेलर के ऊपर है कि किसको बचाने की ये लोग कोशिश करेंगे, ठीक है। BANKNIFTY अगर आप देखते हैं तो BANKNIFTY में कुछ कुछ पॉजिटिवनेस में भी बनती हुई इस तरीके की दिखाई दे रही है, ठीक है। ये इस तरीके का आपको मार्केट बनता हुआ दिखाई दे रहा है अभी, राइट। ट्रायंगुलर मतलब जो ट्रायंगल पैटर्न में भी आपको डेली चार्ट पर बनता हुआ दिखाई दे, तो ऐसा कुछ कुछ मार्केट बनता हुआ अभी हमें दिखाई दे रहा है कि अब यहाँ पर मार्केट अब डिसाइड करेगा कि अपसाइड पर मार्केट में सेलिंग आ रही है, नीचे स्तर पर मार्केट में बाइंग आ रही है, ठीक है। तो यहाँ से जब बाहर निकलेगा, जब मार्केट किसी डायरेक्शन में अपनी आ, अपने फुट अपना price action बनाना शुरू करेगा, तब मार्केट में एक उस साइड पर आपको मोमेंटम आता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। और फिर ये वही जैसे जहां से रेजिस्टेंस है मार्केट में या जहां पर सपोर्ट है, मार्केट बार बार जो बायर जो भी सेलर होंगे ना, वो रेजिस्टेंस और सपोर्ट के आसपास मार्केट को पहुंचाने की कोशिश करते रहते हैं कि वहां पर इसके चांसेस ज़्यादा ब्रेक होने के। तो बायर्स अगर मार्केट में आएंगे तो ये सबसे पहले नियर अबाउट 47,000 के आसपास इसको लेके जाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पिछली बार वहीं से एक रेजिस्टेंस मार्केट में एक सेलिंग आई थी, ठीक है। तो अब डेली मतलब Nifty में हम BANKNIFTY में हमें वीकली चार्ट्स पे पता चल गया कि हाँ थोड़ा बुलिश बनने की कोशिश कर रहा है BANKNIFTY, राइट। अब अगर डेली चार्ट्स पर देखेंगे तो हाँ यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि वो मार्केट में क्या हुआ है, इस तरीके का सेलिंग आई है, फिर मार्केट अपसाइड मूव किया है, फिर डाउन साइड पे आया और ये यहाँ पर है। तो ऑलमोस्ट मार्केट कोशिश कर रहा है ये डबल बॉटम पैटर्न को कंफर्म करने के लिए, और सपोर्ट जहां से लिया है वो भी अच्छी जगह है क्योंकि मार्केट ने सपोर्ट लिया है 200 डीएमए से, ठीक है। तो अभी हम पॉजिटिवनेस की बात करें कि मार्केट मान लीजिए ऊपर जाना चाह रहा है तो उस केस में क्या हो रहा है, तो ये एक अच्छे अच्छे एविडेंसेस दिखाई दे रहे हैं कि हाँ यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि अच्छी जगह पर सपोर्ट लिया है, यहाँ पर एक डबल बॉटम सॉर्ट ऑफ बनाने की मार्केट कोशिश कर सकता है, ठीक है। इस तरह के हमको एविडेंस में दिखाई दे रहे हैं। अब हमें यहाँ पर बाइंग मार्केट में मान लीजिए कि मार्केट में बाइंग मोमेंटम आपको और तेजी का कब दिखाई देगा, तो एक तो यहाँ से एक चीज़ समझ में आ रही है कि पिछला जो मार्केट ने ये किया था, यहाँ से जब मार्केट में एक सेलिंग आई थी वहाँ पर मार्केट ने अच्छा टाइम स्पेंड किया और फिर वहाँ से एक ब्रेकआउट भी दिया है, ठीक है। अब ये ब्रेकआउट होने के बाद मार्केट में सबसे पहले आ, क्या बायर्स की कोशिश रहेगी? जी हाँ, ये 46,000 के आसपास मार्केट को पहुंचाने की, क्योंकि तभी ये बार बार हिट करेंगे तब ये अपसाइड पर इसको ब्रेक कर पाएंगे, ठीक है। तो एक चीज मुझे यहाँ पर समझ में आ गई है कि Nifty में हो चाहे BANKNIFTY हो, मुझे थोड़ा सा यहाँ पर इंतजार करना है कि देखिए अगर यहाँ पर बुलिश मार्केट को जाना होगा तो मार्केट सबसे पहले कोशिश क्या करेगा, आपको क्या दिखाई देगा कि मार्केट 46,000 के आसपास टाइम बिता रहा है, मार्केट 46,000 के आसपास पहुंच रहा है, ठीक है। वहां पे मे भी ऐसा हो सकता है कि 46,000 पहुंचा और फिर थोड़ा सा सेल ऑफ मार्केट में आया, ठीक है, और फिर वापस मार्केट इस तरीके से पहुंच सकता है, ठीक है। ये अगर दिखाई दे रहा है मार्केट 46,000 के आसपास जा रहा है तो एक बुलिश साइन मार्केट के लिए आ जाएगा। अब मार्केट में मान लीजिए कि सेलिंग प्रेशर अगर फिर कंटिन्यू हो रहा होगा तो क्या होगा, तो उस केस में क्या होगा कि मार्केट सबसे पहले ये जो ट्रेंड लाइन है, ठीक है, इसके इसको नीचे इस तरीके से ब्रेक करेगा मार्केट। अब यहाँ पर देखिए ये भी हो सकता है मार्केट थोड़ा सा मूव करके यहाँ पर साइडवेज चला जाए और फिर आपको लगे कि अरे देखो ये ट्रेंड लाइन तो मार्केट ने यहाँ पर ब्रेक कर दी, ठीक है। इसकी बजाय आप एक और हम लोग चीज़ सोच सकते हैं कि बॉस ये जहाँ से मार्केट ने ये ब्रेकआउट दिया है, कहाँ से ब्रेकआउट दिया है, यहाँ से, ठीक है, ये एक मार्केट ने एक सॉलिड एक ब्रेकआउट दिया है, तो इस स्विंग के नीचे जो ब्रेकआउट वाला स्विंग है इसके नीचे तो मार्केट ने किसी भी कंडीशन में नहीं आना चाहिए, यानी अराउंड 45,200 ले लीजिए या तो 45,300, 200, इसके नीचे मार्केट को अब नहीं आना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर मान लीजिए इसके नीचे मार्केट आने की कोशिश करेगा तो सबसे पहले बायर सेलर्स क्या करेंगे, नियरेस्ट स्विंग पर इसको पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो अगर मार्केट इसके नीचे आने लगता है ना, यहाँ से इस तरीके से मार्केट price action बनाने लगता है, तो हमें फिर मार्केट में 44,800 के आसपास मार्केट में भी फिर से आता हुआ दिखाई देगा। और फिर ये कोशिश करेगा कि ये जो प्रीवियस लो बनाया मार्केट ने विच इज 44,500, इसको भी रीटेस्ट करने के लिए आएगा और इसको यहाँ पर टाइम स्पेंड करके यह यहाँ से इस तरीके से तोड़ सकता है, ठीक है। तो बेसिकली <clears throat> अभी मार्केट जो BANKNIFTY दिखाई दे रहा है बीच में है, ठीक है, तो बीच में ये आप अपसाइड मान लीजिए ऑलमोस्ट 45,100 या 45,000 का लेवल डाउन साइड में मान लीजिए, ठीक है। तो ये जब ब्रेक करेगा तो मार्केट में काफ़ी एग्रेसिव सेलिंग होगी और ये जब मार्केट में ब्रेक करेगा तो मार्केट में आपको बाइंग होती हुई दिखाई दे सकती है, ठीक है। तो ये चीज़ दिमाग में रखनी है और ये जब लेवल्स ब्रेक होंगे तब हमें एक मार्केट में अच्छा मोमेंटम आता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो मैंने पूरा ना अभी आपको मे भी ऐसा लगा होगा कि अरे ये बहुत टाइम लेके इन्होंने समझाया है, इतना टाइम तो नहीं लगना चाहिए। ये एक मतलब एक मैंने बेसिक आपको एक फ्रेमवर्क मतलब सॉर्ट ऑफ एक आप इस, इस चीज़ को ना हमेशा देखिए, जैसे आपने कई लोगों को देखा होगा कि आ, कुछ लोग होते हैं जो आ, खुद के साथ ही चेस खेलते हैं, मतलब इधर से भी खुद खेलेंगे फिर उधर से भी खुद खेलेंगे, इधर से भी खुद खेलेंगे, इधर से भी, ठीक है। मुझे हमेशा ये कंफ्यूजन लगता था कि यार ये ऐसा कर कैसे लेते हैं कि अगर मेरे पास अगर कोई एक जो पार्टी है जो मेरे पास आ, मतलब जिसमें वाइट है, मान लीजिए वाइट और ब्लैक दो हैं, ठीक है, तो वाइट अगर मेरा अगर अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो मेरे मन में होगा कि यार इसी को जिताना है, ठीक है, उसमें तो, लेकिन मतलब ब्लैक तो हार रहा है तो उसको जिताने का क्या मतलब है, ये मतलब बायस में भी हो सकता हूँ मैं। लेकिन फिर मुझे ये समझ में आया कि वो प्रॉपर एफर्ट डालते हैं कि अगर मान लीजिए कि ब्लैक जो है ये ये भी मेरी स्थिति होती, ठीक है, तो मैं कैसे इसको डिफेंड करता, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ये चीज़ किया है कि आप एक बार ये सोचिए कि हाँ यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है, उसके एविडेंसेस ढूंढिए। अब फिर सोचिए कि नहीं मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, उसके एविडेंसेस ढूंढिए, ठीक है। और इन दोनों ही केस के लिए आप अपने आप को बताइए कि बॉस कि हाँ मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो यहाँ पर क्या-क्या हो सकता है, ठीक है, मेरे पास इस थ्योरी को सपोर्ट करने के लिए क्या-क्या है। वहीं मार्केट अगर सेलिंग प्रेशर में है, मान लीजिए आपको लगता है मार्केट नीचे जाएगा, तो उसके लिए वो सोचिए कि बॉस यहाँ से कैसे नीचे जा सकता है, मेरे पास उसको सपोर्ट करने के लिए क्या-क्या एविडेंसेस हैं, क्या-क्या मेरे को दिखाई दे रहा है मार्केट में, ठीक है।
इस तरीके से आप एक अच्छा जजमेंट भी कर पाएंगे। और दूसरी चीज़, अपना मार्क करके रखिए उन लेवल्स को कि जहां पर आपको ये लगता है कि यार हाँ यहाँ से एक बाइंग प्रेशर आ सकता है, यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है, ठीक है। तो आपको पता भी रहेगा कि अगर आपका मान लीजिए ट्रेड गलत भी होता है तो आपको पता लगेगा कि हाँ भैया ये जो लॉजिक था ये गलत था, अपने को यहाँ से एग्जिट करना ट्रेड से, ठीक। <clears throat> ठीक है। तो अगर Open Interest में देखता हूँ तो Open Interest में दूर दूर तक कोई ज़्यादा बड़े लेवल्स दिखाई दे नहीं रहे, ठीक है। अब वो सबसे पहला तो ये है कि बॉस Nifty में दिखाई दे रहा है कि 22,000 के आसपास का सबसे बड़ा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है और निचले स्तर पर 21,500 काफ़ी दूर है हालांकि, उसका एक सपोर्ट मार्केट में दिखाई दे रहा है। तो अभी ये बहुत एक एम्प्टी जोन कह लीजिए, ठीक है ना। ये जो लोग हैं जहां पर ज़्यादा स्ट्राइक्स में लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया, तो ये भी हमें यही बता रहा है कि यार लोग ना काफ़ी कुछ इंतजार कर रहे हैं कि मार्केट में प्राइस एक्शन बने, और ये जो स्ट्राइक्स हैं ये सेफ स्ट्राइक्स हैं, यहाँ पर कॉल और पुट राइटिंग मार्केट में करके लोग अपना थोड़ा बहुत प्रीमियम निकाल ले रहे हैं। BANKNIFTY देखेंगे तो वो भी आपको ऐसे ही दिखाई देगा, 46,000 एक है और 45,000, ये दो पर एक एक्टिव Open Interest है, बाकी इतना कुछ खास Open Interest है नहीं। एक यहाँ पर इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है कि बस कि 45,500 से जो कॉल राइटर्स थे उनकी एग्जिट हुई है, थोड़ा सा ये एक सपोर्ट यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो BANKNIFTY के लिए थोड़ा सा पॉजिटिवनेस दिखाई दे रही है। अगर आप एफ आई डेटा की बात करेंगे तो एफ आई डेटा फ्यूचर्स में ठीक ठाक बाइंग हुई है और ऑप्शंस में सॉरी ये हाँ ऑप्शंस में आ, जो पुट्स है वो बेचे गए हैं, ठीक है। अगर आप नेट देखेंगे तो नेट अभी भी एफ आई आई जो है वो पुट्स खरीद कर बैठे हैं, ठीक है। तो एक ऑप्शंस में ये समझ में आ रहा है कि हाँ ऑप्शंस में थोड़े से नेगेटिव दिखाई दे रहे हैं एफ आई आई। फ्यूचर्स में आप देखेंगे तो फ्यूचर्स में यहाँ पर आपको बाइंग दिखाई दे रही है, ठीक है। फ्यूचर्स में दिखाई दे रहा है कि हाँ यहाँ पर एक छोटा बहुत आपको बाइंग होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। और जो नेट नंबर पहले घट रहे थे और फिर बढ़े और वापस घटते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो ये may be may be may be market में आ, ये था, इतना समझ में आ रहा है कि फ्यूचर्स में थोड़ा सा बुलिश हो रहे हैं लेकिन ऑप्शंस में बेरिश है, तो यहाँ पर भी थोड़ा इनडिसाइसिव टाइप का दिखाई दे रहा है। तो कुल मिला के देखिए मेरे हिसाब से मार्केट में Nifty BANKNIFTY ने थोड़ा एक पॉजिटिव क्लोज दिया है सेलिंग के बाद, ठीक है। BANKNIFTY थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है कि बस BANKNIFTY ने क्या है कि पिछले कैंडल का ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा मार्केट ने BANKNIFTY ने कवर कर लिया, जो पिछला सेलिंग आया था उसका फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा यहाँ पर कवर कर लिया है। तो थोड़ा सा अभी हमें ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि मार्केट में प्राइस एक्शन कैसा बन रहा है, उसके बाद हम मार्केट में डिसाइड कर पाएंगे कि हाँ हमें किस तरीके का ट्रेड लेना है, लेवल्स क्या है कि। और मोस्टली मैं यही कहूँगा कि ये जो रेड कैंडल है ये बहुत डिसाइसिव होने वाली है कि इसके ऊपर या इसके नीचे मार्केट मूव कर सकता है, ठीक है। सेम Nifty के लिए भी, Nifty में भी ये जो रेड कैंडल है जो बनाई है रिसेंट रेड कैंडल, ये इसका हाई और इसका लो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर नीचे मार्केट में एक मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है।
जो बात रही Nifty और BankNifty की, बढ़ते हैं dollar की तरफ। dollar थोड़ा वीक होता हुआ यहाँ पर मे भी दिखाई दे रहा है, अभी कोई इतना मोमेंटम इसमें ऐसा लग रहा है कि आज आजकल हो ही नहीं रहा है। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगा कि ये इस कैंडल के ऊपर जब तक नहीं जाएगा, जब तक बुलिश नहीं होगा, और कम्प्लीटली बेरिश तो थोड़ा इसके नीचे जब जाएगा तब ये इसके नीचे एक बार क्लोज करेगा तब अच्छा बेरिशनेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये था मेरा Nifty, BankNifty और dollar का एनालिसिस, वीकली एनालिसिस हमारा। और हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करो, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो, हेज के साथ ट्रेड करो, and have a safe and happy trading sensible. Bye bye.